भारी बर्फबारी के कारण हिमाचल प्रदेश में जनजीवन अस्त व्यस्त है। सड़कें जाम हैं और बिजली पानी गुल है। प्रशासन सड़कों को बहाल करने का दावा कर रहा है, लेकिन सड़कें बर्फबारी के कारण अभी भी प्रभावित है। जबकि Shimla रेलवे ने भारी बर्फबारी के बीच भी यात्रियों को उनकी मंजिल तक बिना रुके पहुँचाया। Shimla रेलवे ने बीते रोज शिमला से कालका के लिए छह ट्रेनों को आवाजाही सुचारू रूप से जारी रखी और यात्रियों को उनके गंतव्य तक पहुँचाया। रेलवे ने अपनी ज़िम्मेदारी को समझते हुए शिमला में फंसे यात्रियों को कालका पहुँचाया, जबकि दूसरी तरफ़ जिला प्रशासन दावे ही करता रहा। Shimla रेलवे के स्टेशन अधीक्षक प्रिंस सेठी ने बताया कि बर्फबारी के बीच भी रेलवे ने अपनी सेवाएँ बिना किसी रुकावट के दी है। बीते 8 जनवरी और 9 को भी रेलवे ने शिमला से कालका के लिए सभी ट्रेन भेजी है। सभी ट्रेन यात्रियों से खचाखच भरी हुई भेजी गई है। वहीं यात्रियों ने रेलवे का धन्यवाद करते हुए कहा कि बर्फबारी में जब प्रशासन ने अपने हाथ खड़े कर दिए थे, उस वक्त रेलवे ने अपनी सेवाएँ देकर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुँचाया। अगर रेलवे की इस तरह की सुविधा उनको नहीं मिलती तो वे ज़्यादा दिनों तक शिमला में फंस सकते थे।
सभी को पता चल रहा है कि कल सारा दिन बारिश होती रही, बर्फ़ पड़ती रही, उस और पूरी सड़कों पे बर्फ़ जमी हुई थी, रोड ट्रैफिक बिल्कुल बंद था। उसके बावजूद भी रेलवे ने बहुत मतलब वो करते हुए मतलब अपनी जो कारगुजारी है उसको देखते हुए उन्होंने सारे की सारी बर्फ़ को साफ करके हम लोगों ने और गाड़ियों को चलाना है जो हमने जारी रखा है। शिमला से कालका छः गाड़ियाँ हमने चलाई हैं और छः की छः गाड़ियाँ हमारी पूरी की पूरी फुल गई हैं, जिसमें जो गाड़ियाँ हमारी रिजर्व थी वो सारी पैक थी, जो अनरिजर्व गाड़ियाँ के डब्बे थे उस ट्रेनों में वो सारे के सारे ओवर क्राउडेड गए हैं। उनको हमने दरवाजे बंद करवाने पड़े हमें और उनको हमें स्पेशल इंस्ट्रक्शन इशू करनी पड़ी फॉर ओवर क्राउडिंग। लेकिन ये है कि उसमें पब्लिक को बहुत सहयोग मिला। जो पब्लिक परेशान थी यहाँ पे, जिनको होटल्स नहीं मिल रहे थे, जो घर जाना चाहते थे, जिनके पास पैसे ख़त्म हो गए थे, उन सब लोगों को इस बात की सहूलियत मिली कि वो कम से कम यहाँ से अपना वापस कालका पहुँच पाए। और जो आने वाले पैसेंजर्स थे, जो इन मनमोहर वादियों का, इस बर्फ़ का आनंद लेते हुए आ रहे थे, वो बहुत खुश थे, क्योंकि उनको ये लग रहा था कि वो पता नहीं शिमला पहुंच पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे। लेकिन इसके बावजूद रेलवे ने उनको कालका से शिमला पहुंचाया। और रेलवे, मैं खुद मानता हूं कि हम एक एज ए ट्रांसपोर्टर हमारे लिए ज़रूरी भी था, अपनी छवि बनाने के लिए भी, और हमने उस कार्य को पूरा किया है।
हम कल आए थे मॉर्निंग में और अभी हम वापस जा रहे हैं। तो यहाँ पे काफ़ी रेनफॉल, काफ़ी स्नोफॉल हुआ है, तो उसके बाद सारी बसेस वगैरह बंद हैं, लेकिन रेलवे सुबह सुबह से ही सर्विस दे रहा है, तो इसके लिए रेलवे का बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ।
Uh, मेरा नाम सनेंद्र प्रताप सिंह है। मैं इंदौर से आया हूँ। एक्चुअली पंचकुला मेरी ससुराल है और हम Shimla हमारा आने का प्लान बना था। तो
कैसा एक्सपीरियंस रहा?
काफ़ी अच्छा रहा। एक्चुअली क्या है कि कल हमारी ट्रेन बुक थी सुबह, लेकिन वो हमसे मिस हो गई। तो उसके बाद में जब हमें बस से आना पड़ा तो बस जो है वो कच्ची घाटी तक आई, क्योंकि पूरा स्नोफॉल होने की वजह से जो रोड है वो ब्लॉक हो गई थी। उसके बाद में वहाँ से पैदल आकर के जो है अपने होटल तक आना it was very difficult और ऑलमोस्ट थ्री आवर्स का एक जो है वॉक हमें करना पड़ा था। और उसके कंपैरेटिवली अगर आप जो है ट्रेन्स को देखो तो ये काफ़ी कंफर्टेबल है और बिल्कुल आपको जो है वो सिटी के सेंटर तक लेकर के आती है और हर मौसम में जो है वो।